हेलो बच्चों, नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube channel Effective Flying में स्वागत है। बच्चों, आज जो है हम B.Sc Part One Botany subject के paper first diversity of viruses, bacteria and fungi का लेक्चर सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें आज हम जो है आपसे Brief history of Microbiology के बारे में चर्चा करेंगे। तो बच्चों, आइए हम जानते हैं माइक्रोबायोलॉजी में होता क्या है। देखिए बच्चों, माइक्रो, माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म, सूक्ष्म। माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म। और आप देख रहे हैं बायोलॉजी मीन्स जीव विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान मीन्स बच्चों आप बता सकते हैं कि माइक्रोबायोलॉजी एक ऐसा विज्ञान है जिसमें हम सूक्ष्म जीवों, सूक्ष्म जीवों like virus, bacteria and some microscopic size, size and some microscopic size of algae and fungi का अध्ययन करते हैं। तो दोस्तों बच्चों, हम माइक्रोबायोलॉजी में जो है सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करते हैं। तो इसी माइक्रोबायोलॉजी के ब्रीफ संक्षिप्त इतिहास को हम आज जानेंगे। तो माइक्रोबायोलॉजी को अगर हम देखें और अध्ययन की सुविधा के लिए तो दो भागों में बांट सकते हैं, जैसा कि आप जानते भी हैं, आप पढ़ते भी आ रहे हैं। एक वायरोलॉजी, और आपको इस पेपर में इसका हिस्ट्री भी पढ़ना है, और दूसरा जो होगा हमारा बैक्टीरियोलॉजी। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जाम के लिए। यहाँ से आपसे क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, वायरोलॉजी एंड बैक्टीरियोलॉजी। वायरोलॉजी में हम क्या करते हैं, हम लोग बच्चों वायरोलॉजी में वायरस का अध्ययन करते हैं। मीन्स वायरोलॉजी के अंतर्गत हम लोग जो है वायरस का अध्ययन करते हैं।
और बैक्टीरियोलॉजी में हम लोग जो है, बैक्टीरियोलॉजी में हम लोग जो है बैक्टीरिया का अध्ययन करते हैं, मीन्स इसे हम पढ़ेंगे। और अगर हम बात करें माइक्रोबायोलॉजी में, तो माइक्रोबायोलॉजी में हम लोग जो है सूक्ष्म जीव जो होते हैं उनका जो है अध्ययन करते हैं। तो चलिए हम इसके इतिहास के बारे में बात करते हैं। देखिए पहला पॉइंट है हमारा इन 1676 टू 1677, मीन्स सन 1676 से सन 1677 के बीच में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था Antonie van Leeuwenhoek. Antonie van Leeuwenhoek a Dutch resident, या कह सकते हैं एक डच साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया, discover the hidden world of microbes और micro organism by inventing self microscope. बच्चों एक साइंटिस्ट का नाम था, सन याद रखिएगा 1676 से 1677 के बीच एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एंटोनी वान लुवेनहॉक, जो कि कहाँ के थे, डच, हॉलैंड के थे, एक डच साइंटिस्ट थे। इन्होंने जो है सबसे पहले जो है सूक्ष्म जीवों के छिपे हुए संसार को डिस्क्राइब किया by the inventing self microscope. अपने द्वारा बनाए गए माइक्रोस्कोप सूक्ष्मदर्शी के द्वारा इन्होंने सूक्ष्म जीवों के छुपे हुए संसार की डिस्कवरी दी, या कह सकते हैं हम सूक्ष्म जीवों की डिस्कवरी जो है एंटोनी वान लुवेनहॉक के द्वारा सबसे पहले 1676 टू 1677 में दिया गया। देखिए ये क्या करते हैं, he described, he described micro organism found in pond water, protozoa and hydra, and hydra and give the name animalcules, and give the name animalcules. दोस्तों एंटोनी वान लुवेनहॉक ने जो है सबसे पहले ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्क्राइब किया, मीन्स जो पॉन्ड वाटर तालाब के पानी में पाया गया, और साथ में इन्होंने प्रोटोजोआ और हाइड्रा की भी डिस्कवरी दी, और इसको इन्होंने नाम भी दिया एनिमलक्यूल्स, सूक्ष्म जंतक। मीन्स एंटोनी वान लुवेनहॉक जो है इस डिस्क्राइब करते हैं पानी में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवों को, लाइक प्रोटोजोआ और हाइड्रा को जो है ये डिस्क्राइब करते हैं, और उसके बाद इनका नाम देते हैं कि ये सूक्ष्म जनुतक हैं, एनिमलक्यूल्स हैं। आगे देखिए, for this reason, for this reason Leeuwenhoek is called father of microbiology. For this reason Leeuwenhoek is called father of microbiology. बच्चों, इस कारण से एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक को जो है फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहा जाता है, मीन्स सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है। सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता, सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक को सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है। बच्चों, फादर उसे कहते हैं जो किसी विषय विशेष क्षेत्र में बहुत ज़्यादा गहरा अध्ययन करता है, उसे जो है बायोलॉजी में फादर का, पिता का ऑनर दिया जाता है, उसे फादर मान लिया जाता है। जैसे कि अगर हम देखें माइक्रोबायोलॉजी के क्षेत्र में, यहाँ पे एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने जो है सबसे पहले जो है माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म का इन्वेंशन करते हैं और माइक्रोस्कोप को बनाते हैं। इस रीजन से जो है इनको फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए, कह रहा है the discoveries of nine nineteenth century, the discovery, discovery of nineteenth century means उन्नीसवीं शताब्दी। लुई पाश्चर, ये भी एक साइंटिस्ट हैं, लुइस पाश्चर स्टेबलाइज्ड माइक्रोबायोलॉजी। बच्चों, लुई पाश्चर के उन्नीसवीं शताब्दी के डिस्कवरियों के बाद माइक्रोबायोलॉजी ब्रांच का जो है स्थापना हो जाता है, सूक्ष्म जीव विज्ञान की नींव पड़ जाती है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो उन्नीसवीं शताब्दी में, नाइनटीन्थ सेंचुरी में जो है लुई पाश्चर के द्वारा ऐसी कई डिस्कवरी दी गई, खोजी गई और जिसके द्वारा, जिसके कारण जो है माइक्रोबायोलॉजी की एक ब्रांच की स्थापना कर दी गई। इसी सेंचुरी में लुई पाश्चर के द्वारा फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन प्रोसेस को जो है डिस्क्राइब किया गया। फर्मेंटेशन, अब फ्रेगमेंटेशन मत समझिएगा कि नहीं तो आप समझिए वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की डिस्कवरी इनके द्वारा की गई। फर्मेंटेशन एक टेक्निक होती है जिसे आप किण्वन बोलते हैं, जिसके द्वारा अल्कोहल और कई सारे जो है पदार्थों को बनाया जाता है। तो लुई पाश्चर के द्वारा ऐसी कई डिस्कवरियां जो है नाइनटीन्थ सेंचुरी में दी गई, उन्नीस शताब्दी में दी गई और उनके डिस्कवरी के बाद माइक्रोबायोलॉजी ब्रांच की स्थापना की गई। आगे देखिए, until the eighteenth and nineteenth century, eighteenth to nineteenth century means अठारह से उन्नीसवीं शताब्दी के बीच में bacteria were considered to be microscopic, a microscopic unicellular organism.
बच्चों, 18 से 19वीं शताब्दी के बीच में यह जाने जाना लगा कि जो बैक्टीरिया है या कह सकते हैं जो जीवाणु है, यह एक माइक्रो सूक्ष्म, यह एक माइक्रो सूक्ष्म मीन्स सूक्ष्म यूनिसेलुलर जीवधारी है। कब? 18 से 19वीं शताब्दी के बीच में यह जाने जाना लगा कि जो बैक्टीरिया हैं, जीवाणु हैं, ये एक माइक्रोस्कोपिक मीन्स सूक्ष्म यूनिसेलुलर एक कोशिकीय जीवधारी हैं। आगे देखिए, the association of bacteria with various disease was establish in twenty century, means बीसवीं शताब्दी में यह ज्ञात हो चुका कि जो रोग उत्पन्न होती हैं उनका कहीं ना कहीं बैक्टीरिया के कुछ जो रोग उत्पन्न होती हैं उनका कहीं ना कहीं बैक्टीरिया के साथ एक संबंध है, एसोसिएशन है। लाइक देख सकते हैं आप टीबी है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो होती है रोग, या टाइफाइड, साल्मोनेला टाइफी, ऐसे बहुत से रोग हैं जो बैक्टीरिया के द्वारा काज किए जाते हैं। तो इस बैक्टीरिया का रोगों के साथ जो संबंध है उसको 20वीं शताब्दी में पता चल गया या पता लगाया जा चुका। अब आगे हम बात करते हैं वायरसेस क्या होते हैं, वायराइड क्या होते हैं, प्रियांस क्या होते हैं। वायरसेस, वायराइड, प्रियांस क्या होते हैं। देखिए, they are acellular, they are acellular agent. Acellular का मतलब विदाउट सेल, आ, कह सकते हैं विदाउट सेल ऑर्गेनल, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके पास जो है ना तो सेल हो और ना ही जो है कोई सेलुलर सेल ऑर्गेनल हो, उन्हें हम ए सेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। लाइक वायरस, वायराइड, प्रियांस जो हैं ए सेलुलर एजेंट होते हैं। एंटर इन लिविंग सेल, ये कहाँ एंट्री कर जाते हैं, किसी लिविंग सेल में एंट्री कर जाते हैं। And check the physiological activity, और उनकी जो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी चलती रहती है उसको चेक कर देते हैं, रोक कर देते हैं। And destroy the living cell, और जो है उस लिविंग सेल को ख़त्म कर देते हैं, मार देते हैं। तो ये हमारे क्या होते हैं, virus, viroid, prions. They are acellular agent entered in living cell and check the physiological activities and destroy the living cell, और ये जो है लिविंग सेल को जो है ख़त्म कर देते हैं, मार देते हैं। तो इनको हम लोग जो है आगे पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे हिस्ट्री ऑफ वायरोलॉजी, उसके बाद हम वायरस को शुरू करेंगे। तो बच्चों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।